प्रभु आ रहे हैं और 22 जनवरी को आदरणीय प्रधानमंत्री जी के ही कर कमलों से प्रभु अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो रहे हैं।
जय श्री राम, जय जय श्री राम।
नमस्कार, आप देख रहे हैं K News. मैं हूं आपके साथ सोनी चौहान। रामोत्सव में आपका स्वागत है। अयोध्या में राम जन्मभूमि पर प्राण प्रतिष्ठा को अब सिर्फ चार दिन बाकी रह गए हैं, यानी वो शुभ घड़ी बेहद करीब आ गई है जब राम जन्मभूमि पर बने भगवान राम के मंदिर में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। और इससे पहले राम मंदिर परिसर में रामलला पधार चुके हैं। आज मूर्ति को गर्भगृह में स्थापित किया जाएगा। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा से पहले आज भगवान रामलला की प्रतिमा को मंदिर के गर्भगृह में स्थापित किया जाना है और इसके लिए शुभ मुहूर्त का समय फाइनल हो गया है। रामलला के विग्रह को गर्भगृह में स्थापित करने का मुहूर्त दोपहर करीब एक बजकर बीस मिनट से एक बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच रखा गया है और सभी एक सौ इकतीस वैदिक थोड़ी देर में राम जन्मभूमि गर्भगृह में पहुंचेंगे। अयोध्या जन्मभूमि मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले गर्भगृह में श्री राम यंत्र स्थापित कर दिया गया है और आज बारह बजकर पैंतालीस मिनट से विग्रह को गर्भगृह के चबूतरे पर रखने का पूजन शुरू होगा और उसके बाद रामलला की प्रतिमा को रख दिया जाएगा। तो ये तस्वीरें तो ये आप जो तस्वीरें देख पा रहे हैं बेहद अहम, बेहद महत्वपूर्ण, बेहद खास तस्वीरें। कल जब आरती पूजन विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की गई थी और ये वो जगह है जहां पर मूर्ति को स्थापित किया जाएगा और इसीलिए वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ पूजा अर्चना की गई, यानी कि गर्भगृह में विराजमान होंगे। कल मंदिर भ्रमण भी कराया गया था और अब बस इंतजार है कि कब रामलला इस जगह स्थापित किए जाएंगे, क्योंकि विधि विधान से पूरी तैयारियां हो चुकी हैं और श्री राम यंत्र भी स्थापित किया गया है। विधि विधान के साथ आरती पूजन किया गया। ये तस्वीरें ये इस बात को बता रही हैं कि तैयारियां पूरी हैं, बस अब इंतजार है उस पल का जब जब रामलला इसमें विराजमान स्थापित हो जाएंगे। तो आज गर्भगृह में रामलला की स्थापना होनी है। तीसरा दिन है अनुष्ठान का और बेहद खास, बेहद महत्वपूर्ण वैदिक मंत्रोच्चारण और विधि विधान के साथ अनुष्ठान की शुरुआत का आज तीसरा दिन और श्रद्धालुओं में उत्साह चरम का।
तो ये तीन तस्वीरें टीवी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। पहली तस्वीर आप गर्भगृह की देख पा रहे हैं, जहां पर विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की गई वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ। और दूसरी तस्वीर बेहद अहम, बेहद खास, जब मूर्ति का मंदिर परिसर में भ्रमण कराया गया और ये झलक सामने आई बेहद मनमोहक। और तीसरी तस्वीर बेहद महत्वपूर्ण आप देख पा रहे हैं, जहां पर रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी, यानी कि यहाँ पर स्थापित किए जाएंगे। तो बेहद महत्वपूर्ण क्षण, क्योंकि चार दिन बाकी रह गए हैं, अनुष्ठान का तीसरा दिन है और उत्सुकता चरम पर है। श्रद्धालुओं का तांता जो है वो यहाँ पर लगा हुआ है, यानी कि ठंड कड़ाके की है, लेकिन इस कड़ाके की ठंड में भी ठंड का एहसास होता हुआ राम भक्तों को नजर नहीं आ रहा है। और इसी तरीके का रामोत्सव, यानी कि ये माहौल और उत्सव की तरह लोग इस पल को मनाने के लिए आतुर नजर आ रहे हैं। बेहद मनमोहक तस्वीर आप देख पा रहे हैं। कल किस तरीके से उत्सुकता देखने को मिली जब मंदिर परिसर में मूर्ति का भ्रमण कराया गया और इसके बाद ये वो जगह जहां पर रामलला की स्थापना की जाएगी, स्थापित किया जाएगा। और इससे पहले श्री राम यंत्र आ, को स्थापित कर दिया गया है और अब बस इंतजार है तो उस पल का, जब वर्षों का जो इंतजार है, क्योंकि वो अब सार्थक होने जा रहा है और वो सपना अब साकार होने की ओर अग्रसर है और चार दिन बाकी रह गए हैं। तो ऐसे में जाहिर सी बात है उत्साह चरम पर है और अब बस इंतजार उस पल का किया जा रहा है और हर एक शख्स उस पल का साक्षी बनने के लिए तैयार है। मंदिर भ्रमण की ये तस्वीरें बेहद खास आप देख पा रहे हैं, जब मंदिर परिसर का मूर्ति को भ्रमण कराया गया था, पूरी तरीके से पैक कर दिया गया था उस वक्त और मूर्ति को और पूरे मंदिर परिसर में भ्रमण कराया गया था। ये उस वक्त की ये तस्वीरें हैं जब भारी तादाद में यहाँ पर श्रद्धालु और सुरक्षा व्यवस्था के साथ प्रशासनिक अमले की मौजूदगी भी थी और जो ट्रक था उसमें मूर्ति को रखा गया था, पूरी तरीके से पैक कर दिया गया था और पूरे मंदिर परिसर में भ्रमण कराया गया था। तो प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जो है उत्सुकता भी चरम पर है और मंदिर यानी कि अपनी जगह कब पहुंचेंगे रघुराई और कब पहुंचेंगे मर्यादा पुरुष पुरुषोत्तम श्री राम, स्थापित हो जाएंगे उस टाट से निकल के ठाट के साथ अपने इस स्थान में विराजमान हो जाएंगे सिंहासन में। बस इस पल का बेसब्री से हर एक शख्स को इंतजार है। तो ये बेहद मनमोहक तस्वीर जो कल सामने आई, वाकई मन मोह लेने वाली ये तस्वीर थी और यहाँ पर साधु संतों की जो उत्सुकता थी वो भी चरम पर थी। ये तस्वीरें काफ़ी कुछ बता रही हैं क्योंकि आ, एक लंबा इंतजार करना पड़ा इस पल के लिए, जो अब पल आया है, जो सपना अब साकार होने जा रहा है।
तो अनुष्ठान का तीसरा दिन और इसको लेकर लोग एक दूसरे को बधाई भी देते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि उत्सव सा माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है और बाजारों में भी रौनक देखने को मिल रही है। जगह-जगह जब हम गुजर रहे थे रास्ते से तो देखा कि जय श्री राम के जो पताके और झंडे हैं वो लहराते हुए कई दुकानों में नजर आए और लोग उसकी खरीदारी करते हुए भी नजर आए। यानी कि पूरे देश ही नहीं विदेशों में भी, क्योंकि विदेशों से भी जो श्रद्धालु हैं, जो भगवान श्री राम के प्रति आस्था रखते हैं, वो इस पल के साक्षी बनने के लिए आतुर हैं। तो जाहिर सी बात है बेहद बेहद खास पल जो है वो अब आ चुका है हम सबके बीच और बस कुछ दिन और कुछ पलों का इंतजार और है, यानी कि चार दिन बचे हैं। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होनी है। कब आएंगे राम रघुराई, और अब वो पल आ गया है, वो पल ज़्यादा दूर नहीं। और इसीलिए हर एक जो राम के प्रति आस्था रखता है उस शख्स की जो उत्सुकता है वो चरम पर है। तो एक तरफ प्राण प्रतिष्ठा को लेकर तैयारियां, दूसरी तरफ।